Excellence Online. Subscribe to our channel now for more educational videos and press the bell icon for more updates. आज से इस सेशन का माकाइद आवास कर रहे हैं और आज का वीडियो लेक्षर MCAT के स्टूडेंट के लिए NTS का पेपर जो डाव उनिविश्टे फेल्ट साइंस के लिए कंड़क कराया गया 2009 का सॉलेशन हम स्टार्ट करेंगे। आईए हम क्रिस्टिन नबर वन के जाने करते हैं जो फाइनल पेपर में डाव उनिविश्टे फाइल साइंसेज जिनासिन मेडिकल उनिविश्टी के लिए पूछा गया दा प्रॉपल्जिव मूब्वेंट ऑफ दे गेस्ट्रों इंटरस्टाइनल ट्रैक्ट इस पेरिस्टाल्स एपीगलोटिस एंटी पेरिस्ट करता और एक हमारे कॉंचेप्स को चेकरता है अनपर्शनेटी केल्कॉलेशन बेस्ट का बाइलोजी में कोई रोल नहीं होता तो जो भी सवाल आप देख रहे हूं सबसे पहले आप ये समझने की कोशिच करें कि क्या ये आपकी मेमोरी का क्योशन है या फिर आपको इसमें क ट्रांसलेट होता है आगे स्टमक की तरफ और ऐसी मूवेंट को मनाम देते हैं परिस्टाल्सिस नेक्स क्योशन इस दे कैल्विन साइकल कंसिस्ट आप डैश में रियक्शन ये एक मेमोरी क्योशन है अगर हम इसे किसी को चैप्टर नूबर 11 फिर्स्ट ने बालु जी बादर इस तरह के सवालात नहाई थी मुश्किल सवालात होते हैं जिन में आपको सही जवाब नहीं बलके घलत जवाब ढूनना होता है नीचे दिये में तमाम आप्शन बैठाए जोन के लिए ठीक हैं सवाए एक आप्शन के आईए देखते हैं इन आप्शन को हमारी मेमरी को यहां पर यह सवाल चैलिज कर रहा है और जिन बचों ने बैठाए जोन को महत अच्छे तला से पढ़ा था वो यह जानते हैं कि बैठाए जोन में प्रोडूसर्स मौजूद नहीं होते जो कंजूमर्स के लिए फूर बनाते हैं बैठियल जोन 200 मीटर्स देट पर होता है बैंथिक जोन इसमें मौजूद होता है और यह एफॉर्टिक होता है तो इस वक्ट जो इंकरेक स्टेट्मेंट थी वो थी इट कंटेंड प्रोडूसर्स अट प्रेपेर फूट फूर कंजूमर्स और हमारे लिए यह सही जवाब अदीच अधिया तो इनिचिल प्रोडूस अमुनिया अरजिनीन और निथीन दूर्ट अर्टिया और ँटिक असरट उड्स अगर्षाइब VENTRICULAR SEPTUM DEFECT AND NONE OF THEM VITAMIN C KI DEFICIENCY SE SYNOSIS NAHIN HOTA VARICALA ZOSER VIRUS CAUSE NAHIN KARTA SYNOSIS DEGENERATION NAHIN HOTI CARTILAGES KI SYNOSIS MAIN THE CORRECT ANSWER IS VENTRICULAR SEPTUM DEFECT AGAR VENTRICULUM SEPTA CHEEK TAREEK SE KAHAM NAHIN KARTA THAT MAIN RESULT TO SYNOSIS OR ISA HUM BLUE BABYS BE KAHTAIN THE NEXT QUESTION IS THE PROLACTIN HORMONE RESPONSIBLE FOR THE ACTIVATION OF MEMORY GLANDS TO START PRODUCING MILK IS A HORMONE OF PROLACTIN GLAND RESPONSIBLE HAIN MEMORY GLANDS COO STYMULATE KARNA KE LIA JAHAN SE MILK PRODUCED HOTA HAYE THIS PROLACTIN IS A HORMONE OF A MEMORY BASED QUESTION CHAPTER NUMBER THREE OF SECOND YEAR PITUTERY PANQUIAS THYROIDE THYAMOS OR ADRENAL PITUTERY GLAND IS THE RIGHT ANSWER PITUTERY GLAND IS ALSO NAMED AS MASTER GLAND OF THE BODY THIS STATEMENT IS FOR THE UPCOMING THREE QUESTIONS HEMOPHILIA IS A DISORDER IN WHICH BLOOD FAILS TO CLOT SAAD IS A MALE HEMOPHILIC MARRIES SARA A NORMAL WOMAN AND TOGETHER THEY HAVE FOUR CHILDREN'S TWO BOYS TWO GIRLS NOW THE CHILDREN DISPLAY THE SYMPTOMS OF HEMOPHILIA AHMAD ALI AND AISHA ALL MANY NORMAL INDIVIDUALS AND HAVE CHILDREN'S NONE OF AHMAD OR ALI'S CHILDREN MALE OR FEMALE DISPLAY THE SYMPTOMS OF HEMOPHILIA BUT THE SON OF ALI AND AISHA DISPLAY SYMPTOMS OF HEMOPHILIA WHILE THE DAUGHTER OF ALIA AND AISHA DO NOT A VERY CONFUSING QUESTIONS ISTARAH KEY SOWALAT HUMINI CONFUSES KARNAKE LIE DEE JAATAY HUMINI SOWAL KHO EK DAPA PHR PADHENGY सबसे पहले हम इससे जनरेट हुआ हुआ पहला सवाल पढ़ते हैं विजद फॉलिविंग दस बैस एक्स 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 है जिसने सारा से शादी की साद हेमोफिलिक है सारा नॉमल है साद के जो पेपीस हैं जिन में एहमद अली आलिया और आईशा शामिल हैं इन में से कोई भी हेमोफिलिक नहीं है इसकी क्या वजा हो सकती हम बात कर रहे हैं सेकंडेर चैप्टर नबर 7 के जैनेटिक से option a hemophilia is an x-link disorder and Saath can only pass on his Y chromosome hemophilia is an x-link disorder and even though Alia and I shall receive a hemophilia X chromosome from Saath, Sarah gave them a normal x chromosome so this statement is the right answer hemophilia ka joh disease chromosome है वो x पर एक करता है वो X chromosome है अगर एक एक्स क्रोमोजूम एंटर होता है साथ की तरफ से अलिया और आईशा में तो दूसरा एक्स एंटर होता है सारा की तरफ से जो के एक नॉर्मल वुमिन थी that was the reason के इन्हें हेमोफिलिक के सिम्टम्स नज़त नहीं आएं these are the options C, D, N, E हम correct answer इससे पहले ही देख चुके if one of Ali's daughter marries a normal man what is the probability that one of the children will display the symptoms of हेमोफिलिया या बात की जा रही है कि Ali की एक बेटी अगर शादी करती है एक नॉर्मल में से तो कितनी percent probability हेमोफिलिया होनी की हमने पढ़ा females में हम इस disorder को नहीं देख पाते है क्योंकि इनके पास दो X chromosome है अगर एक डिजीज है तो दूसरा उसे normal कर देता है they are only carrier अगर वो एक normal man से चारी करेंगे तो there is a zero percent chance of babies to be hemophilic the next question of this treatment is which of the following individuals are heterozygous for hemophilia heterozygous से मुराद है जब दोनों chromosome पर different functions है और homozygous से मुराद है जब दोनों similar हो for example capital T and capital T are homozygous tall and capital T and small T are heterozygous tall सवाल किया जा रहा है कि इन पेर में से कौन सा ऐसा पेर है जो hemophilic condition के लिए heterozygous है so alia and aisha is the right answer because अगर एक X male से मिल भी गया hemophilic तो दूसरा exonormal female से मिला normal mother से मिला वो इसे heterozygous hemophilia condition के साथ लेकर आएगा the next question is which of the following would be most likely to occur in an ecosystem option a as the number of prey decreases the number of predator increase as the number of predator increase the number of prey increase इस तरह के सावलात बड़े confusing questions होते हैं जहांपर बड़े similar words हमें catch कर रहे होते हैं एक बात को हमें समझने की यहांपर जरुवत है कि prey की तादाद अगर हम कम कर देते हैं तो उनके शिकार करने वादे की तादाद कैसी होगी यह तानलुक अगर हमें समझ में आजाएगा तो उस वक्त हम जान सकते हैं कि C is the right answer अगर जिनका शिकार करना है उनके तादाद कम है तो शिकारी के तादाद भी automatically कम हो जाएगी The next question is which of the following bones are present in the palm of an hand Option A carpel, Option B metacarpal, Option C phalanges, Option D tarsals and Option E radius It's a memory based question, the right answer is metacarpals Number 12, which biome contain mapies, orca and bear Memory based question है यहाँ पर अगें यहाँ कोई concept नहीं होगा हमें simple याद करना होगा के deciduous forest contain mapies, orca and bear Question number 13 of the list is the major sign and symptom of microcephaly Is sexual defect, exercise number of toes, mental retardation, small skull in proportion to the normal Body size, split in the upper lip and gap in the roof of the mouth Right answer is a small skull in proportion to the size of the body हम बीमारी का नाम ले रहे हैं, microcephaly Cephalी से हैं मुराद हमारा skull और head part है, और micro से मुराद है छोटा तो बीमारी के नाम को अगर हम समझें, तो इसका option automatically हमारे सामने आएगा Next question is the reaction involved in a chemotropic nutrition is, एक memory based question है हमारे पास 5 equations given है Chemotropic equation in में से, equation number C है The muscles attached to the bones are voluntary and smooth, involuntary and smooth, voluntary and striated, involuntary and striated, smooth and striated हम बात करें, skeletal muscles की, skeletal muscles voluntary and striated भी होते हैं, so voluntary and striated is the right answer हम इस lecture में यहाँ तक है, इन्हें solve करेंगे, इन्शाला हम इन्हें lecture में, हम question number 16 से 30 को solve करेंगे अगर आपको इस दोरान कोई भी सवाल कुछ ना हो, तो comment box में आप question कर सकता है बहुत शुक्राइब वीडियो देखने का अपना खायल लखेगा, अल्ला हापिस